दुनिया की पांच अजीबो गरीब इमारतें कहीं उल्टा चर्च तो कहीं नाचता मकान दुनिया में कई ऐसी जगहें और निर्मार शेली हैं जिनें देखकर लोग अचरद में आ जाते हैं इन अनोखी इमारतों की निर्मार शेली के बारे में जानकर आप जरूर इने प्रतक्ष रूप से देखना चाहेंगे नमबर एक उल्टा चर्च चर्च तो आपने देखा होगा लेकिन कनाड़ा के कैलेगरी में स्थित एक चर्च को देखकर आपका सिर्ग घूम जाएगा प्राइस टू रूट आउट डेविल है इसका मतलब शेयतान या बुराई को जड़ से उखालने का यंतर से है उल्टा चर्च साथ मीटर उचा और करीब तीन मीटर चौड़ा बना है इसका निर्मार दोहजार उन्निस में हुआ था नमबर दो जूते के आकार का घर पैसी लेविनिया जाने वाले लोगों के लिए यहां की एक अनोखी इमारत देखना ज़रूरी सा होता है यह अनोखी इमारत एक घर है जिसका नाम हैंस शू हाउस है नाम की तरह ही इस घर का आकार जूते की तरह का है जूते के आकार का यह घर हेलम टाउंशिप में स्थित है नमबर तीन तुस्तक लाइबरी युनाइटेड इस्टेट्स के मिजूरी में कंसास सिटी एक लाइबरेरी के अकार की है जिसे बाहर से देखने पर ऐसा लगता है कि कई सारी किताबें रखी गई हो तुस्तक रूपी इमारत का अकार 25 से 9 लाइबरेरी की दक्षणि दिवार पर किताबे दिखाई देती हैं जिसमें 22 किताबों के अनोखे और भवी डिजाइन को इमारत बनाया गया है नमबर चार टोकरी में ऑफिस ओयो के निवार्ख शहर में एक ऐसी इमारत बनी है जिसका आकार किसी लकडी की टोकरी जैसा है इसमें उपर इस्तीर के दो हैंडल दिये गए हैं और नीचे की ओर टोकरी का आकार है यह इमारत लॉंग बर्गर का मुख्याले है जो की लकडी की टोकरी यो बनाने वाली एक कंपनी थी इस इमारत का निर्माण 1997 में कराया गया था इस इमारत के निर्माण के लिए लगभग तीन करोर रुपे खर्च हुए थे नमबर पाँच नाच्टा मकान घर के डिजैन में लोग नया पन लाने के लिए तरह तरह के निर्माण करवाते हैं लेकिन नीदर लेंड में स्थित एक घर का निर्माण देखकर आपको अनोख दानसर फ्रेट एस्टियर और जिंजर रोजरस के नाम पर फ्रेट और जिंजर पड़ा है मकान के दो हिस्से हैं पहले भाग को गास शीशे से बनाया गया है जो बीश से कुछ संकरा दिखता है दूसरा हिस्सा सीधा है इस मकान में कुल नौ मंजले है